Hello friends, love tips youtube channel में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज का वीडियो बहुत ही डिमांडिंग है और उन लोगों के लिए इम्पोर्टेंट है जो लोग ऐसे लड़कों को पकड़ना चाहते हैं जो झूठ बोलते हैं ladki ko impress करने के लिए। कुल मिलाकर कहे तो आज का वीडियो लड़कियों के लिए बहुत ही खास है और उनके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट भी। दोस्तों, आज का वीडियो देखने के बाद आपको तीन फायदे होने वाले हैं। सबसे पहला, आप झूठे लड़कों को पकड़ पाओगे, खास करके लड़कियां उन लड़कों को पकड़ पाएगी जो इम्प्रेस जमाने में झूठ बोलते हैं। दूसरा आपको बेनिफिट होने वाला है, अगर आप लड़के हैं तो आगे से इन बातों का ध्यान रख पाओगे। और तीसरा है, लड़कियां सच्चाई को समझ पाएगी। तो चलिए दोस्तों, देख लेते हैं ऐसे तीन झूठ जो लड़के बोलते हैं ladki को पटाने के लिए। तो तीसरे नंबर पे मैंने रखा है टेकिंग योगा, एक्सरसाइज और जिम। दोस्तों, एक सर्वे में पता चला है 69% लड़के इंप्रेशन जमाने के लिए ये झूठ बोलते हैं कि वो योगा करते हैं, एक्सरसाइज करते हैं या तो फिर जिम जाते हैं। ऐसा क्यों बोलते हैं, चलिए वो भी देख लेते हैं। क्योंकि दोस्तों वो अपने आप को फिट रखते हैं ऐसा जताना चाहते हैं, यानी कि फिटनेस ही इम्प्रेशन ऐसा वो दिखाना चाहते हैं। वो फिट रहते हैं, अपने सेहत का ध्यान रखते हैं, ऐसा वो सामने वाली ladki को बताना चाहते हैं। दोस्तों, ladki को ये सुन के लगता है कि वो अपना ध्यान रखता है, अपनी बॉडी का ध्यान रखना है, अपनी फिटनेस रखता है, तो मेरा भी ध्यान रखेगा, ऐसी एक फील आती है। इसीलिए 69% लड़के झूठ बोलते हैं कि वो योगा करते हैं, एक्सरसाइज करते हैं और जिम करते हैं। दोस्तों, 69% वाला रेशियो एक सर्वे में बाहर आया है। ऐसा इसका मतलब ये नहीं कि सारे लड़के झूठ बोलते हैं, कई सारे लड़के सच भी बोलते हैं और सच में वो जाते भी हैं। तो लड़की ये सुनने के बाद थोड़ी जांच पड़ताल करे कि वो योगा करते हैं, एक्सरसाइज करते हैं, जिम जाते हैं, उसके बाद ही उस पर इम्प्रेस होए। दूसरे नंबर पे जो झूठ है वो है कि लड़के कुत्तों को पसंद करते हैं, यानी कि लाइक डॉग्स। दोस्तों, ऐसा वो क्यों बोलते हैं? क्योंकि ऐसा बोलने से दोस्तों एक फीलिंग आती है, एक भाव पैदा होता है कि वो कितने इनोसेंट हैं, कितने एनिमल्स के प्रति दया भाव रखते हैं, उनको संभालते हैं, प्रेम उनको भी करते हैं। दोस्तों, ऐसा लड़के जताना चाहते हैं, दिखाना चाहते हैं। इसीलिए सर्वे में 59% लड़के ऐसा झूठ बोलते हैं, ऐसा आया है। दोस्तों, कई लड़के तो कुत्तों से चिढ़ते भी हैं और डरते भी हैं, यह हकीकत है, आपने भी देखा ही होगा। लेकिन 59% लड़के ऐसा झूठ बोलते हैं क्योंकि इम्प्रेशन रखना चाहते हैं, क्योंकि ज़्यादातर लड़कियां पेट्स, डॉग्स को ज़्यादा पसंद करती है, इसीलिए लड़के ऐसा झूठ बोलते हैं ताकि वो सामने वाली लड़की को इम्प्रेस कर सके। दोस्तों, कई लड़के एनिमल्स के प्रति बहुत सारा प्यार दिखाते हैं, दया भाव रखते हैं, सच में उन्हें संभालते हैं। ये तो दोस्तों एक सर्वे है कि 59% ऐसा झूठ बोलते हैं। नंबर वन पे जो झूठ है वो है यूजिंग एक्सपेंसिव सेव।
यानी कि वो अपनी दाढ़ी मूछ करने के लिए एक्सपेंसिव शेव क्रीम या तो फिर जो करने की ब्लेड आती है वो यूज़ करते हैं, ऐसा वो क्यों बोलते हैं? दोस्तों, महंगी चीज़ें दिखाने से इम्प्रेशन पड़ता है, अपने फेस का ध्यान रखते हैं, ऐसा भी वो दिखाना चाहते हैं, वो कितने केयरिंग है। दोस्तों, कई लोग ब्रांड भी बोलते हैं क्योंकि ब्रांड दिखाने से भी एक इम्प्रेशन पड़ता है, इसलिए वो एक्सपेंसिव यूज़ करते हैं, ऐसा दिखाते हैं। ये दोस्तों सारा खेल इम्प्रेशन झाड़ने का है। दोस्तों, ऐसा झूठ 70% लड़के बोलते हैं, ऐसा सर्वे में आया है। तो दोस्तों, ये तीनों झूठ लड़की को इम्प्रेस करने के लिए बोले जाते हैं, ऐसा सर्वे में आया है अलग-अलग परसेंटेज के हिसाब से। तो मैं दोस्तों लड़कियों को कहना चाहूँगा, अगर लड़के ये झूठ बोलते हैं तो इसे पहले मान मत लीजिए, इसके पीछे जांच पड़ताल करें, उसके बाद ही उन पे विश्वास कीजिए। और दोस्तों, कई लड़के सही भी बोलते होते हैं, उनकी बातें सच भी होती है, तो वो बातें मानने लायक भी होती है। तो दोस्तों, ये थी तीन ऐसी बातें, यानी कि तीन ऐसे झूठ जो लड़के बोलते हैं लड़की को पटाने के लिए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो के एंडिंग में अप्रिशिएटिंग कमेंट्स पिक कर लेते हैं। दोस्तों, मैंने एक वीडियो डाला था, अगर लड़की आपको चाहती है तो यह संकेत देती है। ग्यारह लड़कियों ने दिए ग्यारह संकेत, उसमें अंकिता ने सुपर करके और शेख रेहान ने नाइस करके कमेंट किया है। दोनों को बहुत बहुत धन्यवाद। तो मेरे प्यारे प्यारे फ्रेंड्स, दोस्तों, वीडियो को देख रहे सारे बॉयफ्रेंड, गर्लफ्रेंड, रांझा, मजनू, लैला, कोई भी हो, वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। कोई सवाल या सुझाव हो तो मुझे कमेंट करके फटाफट बता दीजिए, मैं पढ़ना चाहूँगा। Thank you दोस्तों, नो बेटर लिव बेटर।